नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। H P L T TET, L T commission और PGT Hindi commission की जो तैयारियां कर रहे हैं स्टूडेंट, उनके लिए हमारी ये प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ लगातार चल रही है और इससे पहले हमारे सात भाग इसमें हो गए हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार आप प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं और अपने जितने भी आपके डाउट्स हैं या कोई और प्रश्न आपसे आपके जहन में उठता है तो आप उन क्वेश्चनों को हमारे साथ रेज कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में जाकर हमारे साथ साझा कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपके लिए हम बेहतर से बेहतर प्रश्न लाने की ये हमारी मुहिम है, ये यूं ही जारी रखें। और साथ ही साथ आज हम जो इसका एट्थ पार्ट लेकर के आए हैं और आज के जो हमारे प्रश्न रहेंगे ये हमारे लगभग इसमें थर्टी क्वेश्चंस हैं और इन तीस प्रश्नों को हमने रखा है आपका शुरुआत से लेकर के हमारा जो भी कविता वाला पोर्शन है उन सबसे लेकर के लगभग लगभग हमने यूनिट वाइज, चाहे वो भाषा से रिलेटेड हो, चाहे फिर आपका आदिकाल हो, भक्तिकाल हो, रीतिकाल हो, हर जगह से आपको दो तीन तीन प्रश्न यहाँ पर रखे गए हैं। तो I hope कि आप सब लोगों के लिए ये वाली जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होगी और आपके एग्ज़ाम की तैयारियां जो हैं वो और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से होंगी। तो अगर आप सब लोगों को हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए ऐसी बेहतरीन चीज़ें यहाँ पर और बेहतरीन प्रश्न यहाँ पर मिलते रहते हैं। नहीं तो हम आपको फिर यूं ही मिलेंगे स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हमारे आज के पहले प्रश्न को देखते हैं। मेरे लिए हिंदी का प्रश्न स्वराज्य का प्रश्न है, यह कथन किसका है? तो LT TET, PGT commission वगैरह में आपने देखा होगा कि इस तरीके के प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो ये जो कथन था ये था महात्मा गांधी का। इन्होंने कहा था कि मेरे लिए हिंदी का जो प्रश्न है वो स्वराज का प्रश्न है। एनी बेसेंट ने कहा था कि भारत के सभी स्कूलों में हिंदी की शिक्षा अनिवार्य होनी चाहिए, जबकि पंत कहते हैं मैं कुंजी कहता हिंदी को, खुलता जिससे सामूहिक मन। बहुत ही महत्वपूर्ण जो ये लाइन है सुमित्रा नंदन पंत की भी, इसको भी हमें याद रखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आता है सेठ गोविंद दास। इन्होंने कहा था कि हमारी देवनागरी इस देश की ही नहीं समस्त संसार की लिपियों में सबसे अधिक वैज्ञानिक लिपि है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, वैज्ञानिक लिपि किसने माना? सेठ गोविंद दास ने माना है। तो चारों ही कथन इंपॉर्टेंट है और इससे पहले हमने और भी कथन जो है प्रश्नोत्तरी में रखे थे, उनको भी आप एक बार जरूर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए हिंदी पर सामाजिक संस्कृति के वहन की जिम्मेदारी संविधान के किस उपबंध में निर्धारित है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन ही ऐसा अनुच्छेद है जहां पर यह बात बताई गई है कि हमें जो है हिंदी के प्रचार प्रसार भी करना है। तो अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, जबकि तीन सौ तैंतालीस कहता है कि संघ की राजभाषा हिंदी व लिपि देवनागरी होगी, जबकि अंकों का जो स्वरूप होगा वो कैसा होगा, वो अंतर्राष्ट्रीय होगा। अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस के अंतर्गत न्यायालय की जो कार्यवाहियां हैं उससे संबंधित जो भाषा रहेगी उसके बारे में बात की गई है। और अनुच्छेद तीन सौ पचास बताता है कि जो प्राथमिक शिक्षा है वो मातृभाषा में ही मिलनी चाहिए। तो ये जो प्रमुख उपबंध हैं देखिए, इनके बारे में आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी रखना जरूरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस ग्रंथ में सबसे अधिक कवि रहे हैं? जो साहित्य इतिहास ग्रंथ रहा देखिए, उनमें यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा ऐसा ग्रंथ था जिसमें सबसे ज़्यादा कवियों को रखा गया था, तो ये था मिश्र बंधु विनोद। हम सब लोग जानते हैं मिश्र बंधु विनोद में लगभग पाँच हज़ार कवियों को रखा था, लेकिन इनकी एग्जैक्टली जो संख्या थी वो थी चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे, जबकि शिव सिंह सरोज में पहले इसमें आठ सौ अठतीस कवि थे, लेकिन बाद में इनको बढ़ा के एक हज़ार तीन इनकी संख्या कर दी गई थी। हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उसमें एक हज़ार कवियों को रखा, जबकि ग्रियर्सन ने अपने ग्रंथ में नौ सौ बावन कवियों को शामिल किया है। ठीक है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है, मिश्र बंधुओं ने सबसे ज़्यादा कवियों को स्थान दिया था। इसके साथ ही साथ जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे, यह उक्ति किसकी है? हमारा अगला प्रश्न है आज का, देखिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये पंक्ति है और अक्सर पेपर में ये पूछी जाती रहती है। तो ये जो पंक्ति थी ये थी गोरखनाथ की पंक्तियाँ। इसके अलावा आपको कमेंट सेक्शन में जाके ये भी बताना है कि गोरखनाथ के कितने ग्रंथों को संपादित किया था पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने और किस शीर्षक से संपादित करके रखा था, ये भी आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पुरुष परीक्षा किसकी रचना है? तो पुरुष परीक्षा जो रचना है देखिए, इसका बहुत ही सिंपल और साधारण सा आंसर होना चाहिए था विद्यापति। और ये जो विद्यापति की रचना रही है देखिए पुरुष परीक्षा, ये किस प्रकार की है? संस्कृत भाषा की रचना रही है। यहाँ पर सब जो रचनाकार हैं उनकी रचनाएं रखी गई हैं। देखिए पुष्पदंत है, महापुराण, नयकुमार चर्यु, चसहर चर्यु, योगिंदु की थी योगसार और परमात्म प्रकाश, ज्योतिरीश्वर ठाकुर की वर्णरत्नाकर। जबकि विद्यापति की जितनी भी संस्कृत की रचनाएं हैं वो यहाँ पर रखी गई हैं। इसके अलावा इन्होंने जो आपका मैथिली और अवहट्ट में कौन कौन सी रचनाएं रची ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बाकी विद्यापति की संस्कृत की जितनी भी रचनाएं हैं वो यहाँ पर रखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी, यह पंक्ति किस भक्त कवि की रही है? तो ये बहुत ही सिंपल और साधारण सा प्रश्न है। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये होगा तुलसीदास। तो लेकिन यहाँ पर जो अन्य नाम है देखिए, जैसे कबीरदास ने, इन्होंने नारी के बारे में कहा था कि नारी की झाई परत अंधा होत भुजंग। गुरु नानक देव ने नारी निंदा नहीं की थी, एकमात्र ऐसे रचनाकार हैं ये। जबकि सुंदरदास जो है ये श्रृंगार रस के कट्टर विरोधी माने जाते हैं, जो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे भी माने जाते हैं सुंदरदास संत कवियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, अष्टछाप के कवियों में बाल लीला के पद किसने सबसे अधिक लिखे थे? तो यहाँ पर आपके सामने जो चार विकल्प हैं इनमें से आपने बताना था, तो इसमें हो जाएगा आपका परमानंद दास। वैसे तो सबसे ज़्यादा जो बाल लीला के पद लिखे थे देखिए वो किसने लिखे थे, वो लिखे थे सूरदास ने, और लेकिन यहाँ पर सूरदास विकल्प में नहीं था, तो आपको याद रख लेना था कि निम्नलिखित पूछा गया था, तो परमानंद दास ने क्या किया, बाल लीला के सबसे ज़्यादा पद जो है सूरदास के बाद रचे थे। वात्सल्य वर्णन भी आप इसको कह सकते हैं कि इन्होंने ही सूर के बाद सबसे ज़्यादा किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कौन सा कवि जो है वो संत काव्यधारा में नहीं है? तो देखिए इसका जो सिंपल सा आंसर हो जाना था कि संत काव्यधारा में कौन सा कवि नहीं है, तो कोई नहीं था इनमें से जो भी नाम यहाँ पर रखे थे। ईश्वरदास था, देखिए ये सूफी काव्यधारा में था जबकि संत काव्यधारा में नहीं था। लेकिन साथ ही साथ ये सगुण राम भक्त कवि भी रहे हैं। अंगद पैज और भरत मिलाप इनकी दो रचनाएं रहीं। ध्रुवदास भी कृष्ण भक्त कवि हैं, ये राधा वल्लभ संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं और इन्होंने बयालीस लीला ग्रंथ लिखे थे। अग्रदास ये सगुण राम भक्त कवि हैं, इन्होंने रसिक संप्रदाय की जो स्थापना की थी राम काव्य में, इसको भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नौवां प्रश्न, बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक किसे कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिए ये भक्तिकाल से संबंधित प्रश्न है। तो यहाँ पर तुलसीदास जो रहे हैं इन्हें बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक कहा गया था और ये किसने कहा था इनको देखिए, ये कहा था जॉर्ज ग्रियर्सन ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखिए तुलसीदास के बारे में आलोचकों के जो मत रहे हैं। शंकराचार्य को क्या माना जाता है? इन्हें भक्ति आंदोलन का प्रवर्तक माना जाता है और गोरखनाथ को कहा गया था कि शंकराचार्य के बाद ये सबसे ज़्यादा महिमान्वित हैं और अपने समय में अपने युग के सबसे बड़े नेता, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था इनके बारे में, गोरख के बारे में। जबकि बिहारी जो है ये सतसई रचना के लिए श्रेष्ठ रचनाकार माने जाते हैं और इन्हें अमृत की वर्षा करने वाला कवि कहा था राधाचरण गोस्वामी जी ने। तो ये बात भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कवित रत्नाकर किसकी रचना है? तो रचना से संबंधित प्रश्न है, यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए ये था सेनापति। सेनापति की जो ये कवित रत्नाकर है, देखिए राम काव्य से संबंधित इनकी रचना रहेगी। इसके साथ ही साथ आपको याद रख लेना है रामप्रिया शरण दास का जथा सीतायन, रायमल पांडे की हनुम चरित्र और रामचरण दास की थी कवितावली रामायण रामचरित्र इत्यादि इत्यादि। जबकि सेनापति की रही कवित रत्नाकर, इनको आपने याद रख लेना है। इसके अलावा सेनापति की एक रीतिकालीन रचना है, वो कौन सी थी उसे आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। ओमन जानी कवित अस्कीन्हा, मकु यह रहे जगत मन चीन्हा। तो यहाँ पर ये जो पंक्ति है देखिए ये जायसी की पंक्ति है, इसमें इन्होंने काव्य के प्रयोजनों की बात की है कि ये हमेशा के लिए जो अपना यश के लिए जो है काव्य की रचना होती है, इसको ये बता रहे हैं इस पंक्ति में। इसके अलावा कबीर ने भी कहा था तुम जिनी जानो गीत यह है निज ब्रह्म विचार। जबकि तुलसीदास ने भी काव्य प्रयोजन के संदर्भ में एक पंक्ति का ये देखिए, ये कहते हैं कीर्ति भनीति भूत भूति भली सोई सुरसुरी सम सब कर हित होई, कि सबके हित हित वाला होना चाहिए साहित्य। तो इसको भी आप याद रखिए, ये पंक्तियां बड़ी इंपॉर्टेंट है और ये पुराने पेपर में पूछी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कबीर पदावली के संपादक कौन हैं? तो कबीर से संबंधित जितने भी ग्रंथ हैं देखिए जिस जिस आलोचकों ने आलोचनाएं की हैं उन सबको आपने याद रख लेना है। तो इसका आंसर था रामकुमार वर्मा। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर शीर्षक से 1942 में लिखा था, जबकि रामकुमार वर्मा कबीर पदावली 1938 में। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने काव्य में रहस्यवाद और विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने काव्यांग कौमुदी शीर्षक से रचनाएं रची हैं। इनको भी आपने याद रख लेना है, जो इनकी प्रसिद्ध आलोचनात्मक पुस्तकें रही हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न है देखिए, भक्ति निर्णय, श्रृंगार रसमंडन, विद्वन मंडल ये किसके ग्रंथ हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण राइटर हैं देखिए, जिनकी रचनाएं रही हैं वो हैं गोस्वामी विट्ठलनाथ। गोस्वामी विट्ठलनाथ किसके संतान रहे हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर वल्लभाचार्य की जो रचना है देखिए, अणुभाष्य, पूर्व मीमांसा, सुबोधनी टीका, तत्वदीप निबंध, जबकि विट्ठलनाथ की ये रचनाएं थी। एंड गोकुलनाथ की चौरासी वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। चौरासी वैष्णवन की वार्ता में जो है ये वल्लभाचार्य के शिष्य आते हैं और दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता में किसके शिष्य आते हैं, ये आते हैं जो हमारा गोस्वामी विट्ठलनाथ रहे उनके शिष्य। इस तरीके से आपने ये याद रखनी है। निम्नलिखित में से किस संत कवि ने विभिन्न प्रदेशों की रीति नीति पर व्यंग्यपूर्ण उक्तियां कही हैं? तो ये थे सुंदरदास। यहाँ से भी आपको लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए तो उन्होंने पूर्व के प्रदेशों के लिए क्या कहा था? ब्राह्मण क्षत्रिय बैसरु शूद्र चोर चारवी वर्ण के मच्छ बघारत, और गुजरात के लिए भी कुछ कहा, दक्षिण के लिए भी कहा और आपका मारवाड़ के लिए भी इन्होंने कहा था। तो आप वीडियो को पॉज करके इनको देख भी सकते हैं कि क्या क्या पंक्ति उन्होंने कही थी। और जो दक्षिण के लिए लास्ट टाइम इनकी पंक्ति पूछी गई थी, देखिए तीसरे नंबर वाली, रंधत प्याज विगारज नाज न आवत लाज करे सब भक्षण। ठीक है, तो ये वाली पंक्ति उन्होंने दक्षिण के लिए कही थी। तो जो भी क्षेत्र रहे हैं उनके लिए जो जो पंक्तियां हैं उनको आप एक बार जरूर देखिए। इस तरीके से प्रश्न बन सकता था तो मैंने ऐसे आपको ये प्रश्न रखा है। अष्टछाप के कवियों में प्रथम नियुक्त कीर्तनकार कवि कौन थे? तो यहाँ पर जो सूरदास थे देखिए सबसे पहले इन्हें यहाँ पर नियुक्ति मिली थी, जबकि कुंभन दास को अष्टछाप के कवियों में कीर्तन का दायित्व सौंपा गया था। ये चीज़ आपको याद रख लेना है कि कीर्तनकार के रूप में जो दायित्व सौंपा गया था वो कुंभन को सौंपा गया था। उसके बाद कुंभन दास जो है अष्टछाप के कवियों में सबसे बड़े कवि थे और इनको अकबर ने कहाँ बुलाया था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देहलवी, हिंदवी, गुजरी, हैदराबादी हिंदी किस जो भाषा के अन्य नाम हैं? तो यहाँ पर आपको इसका आंसर बताना था। देखिए इसका आंसर हो जाएगा दक्षिणी हिंदी के जो अन्य नाम हैं वो हैं आपके सारे के सारे ये। लेकिन कन्नौजी जो है वो कन्नौज जनपद का पुराना नाम पांचाल होने के कारण इसे पांचाली कहा जा सकता है, विद्वान ऐसा मानते हैं। जबकि दक्षिणी के जो ये नाम थे दक्षिणी, गुजरी, हिंदवी, देहलवी, हैदराबादी हिंदी इत्यादि। जबकि तीसरे नंबर पर है यहाँ पर देखिए बुंदेली, तो इसका जो अन्य नाम था ये बुंदेलखंडी ही है। इसके अलावा इसका कोई अन्य नाम नहीं मिलता। इसके अलावा जो मालवी आता है लास्ट में देखिए इसको हम दक्षिणी राजस्थानी के नाम से भी जानते हैं। और राजस्थानी जितनी भी रही चारों की चारों, उन चारों के अपने अलग अलग नाम हैं, चाहे वो मारवाड़ी हो गया, चाहे वो मेवाती हो गया, है ना, या फिर जयपुरी या ढूंढानी हो गया। तो उनको भी आपने याद रख लेना है कि वो इनके अन्य नाम क्या क्या हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जन्म वर्ष के आधार पर कौन से रीतिकालीन कवि सबसे बाद में होंगे? तो यहाँ पर बहुत ही आसान सा प्रश्न था ये। मतीराम जो है देखिए ये जन्म वर्ष के आधार पर सबसे बाद में आ जाएंगे। बिहारी जो है वो पंद्रह सौ पचानवे में थे, भूषण सोलह सौ तेरह, चिंतामणि त्रिपाठी जो थे सोलह सौ नौ में, मतीराम सोलह सौ सत्रह। इसमें देखिए नंबर दो, नंबर तीन और नंबर चार जो है ये त्रिपाठी बंधुओं के नाम से भी आते हैं। इसमें एक नाम और जुड़ता है जो त्रिपाठी बंधुओं में चौथा नाम है, वो किसका है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वियोगवेली व इश्कलता किसकी रचनाएं हैं? तो देखिए जो प्रश्न मैं आपसे करता हूं उन प्रश्नों के उत्तर बहुत कम लोग हैं जो इसमें कमेंट सेक्शन में देते हैं, तो कोशिश कीजिए कि आप उनके आंसर ज़रूर दें। तो यहाँ पर जो वियोग बेली और इश्कलता रचना है, देखिए ये थी घनानंद की। इसके साथ ही साथ इन्होंने विरह लीला शीर्षक से भी लिखा था। आलम ने आलम केली और माधवनल काम कंदला लिखा, जबकि ठाकुर ने अपने नाम से ही दोनों रचनाएं रची थी। बुद्धिसेन, जिसे हम बोधा के नाम से जानते हैं, इन्होंने विरह बारिश और इश्कनामा नाम से दो रचनाएं रची थी। इनको भी आपने ध्यान में रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तंत्रीनाद कवित रस सरस राग रति रंग, यह पंक्ति किसकी है? बहुत बार ये एग्जाम में पूछी गई है, इसलिए मैंने इस पंक्ति को यहाँ पर आपके बीच में एक बार फिर से रखा है। तो यह है बिहारी की प्रसिद्ध पंक्ति। तो जितने भी नाम यहाँ पर विकल्प मैंने आपके सामने रखे थे, देखिए उनकी जो पंक्तियां हैं वो आपने ज़रूर पढ़नी है। इनडायरेक्टली आपके लिए इंडिकेशन यही है कि जो भी मैंने यहाँ पर विकल्प रखे हैं उन विकल्पों ने जो जो पंक्तियाँ कही हैं या उन कवियों ने, वो आप ज़रूर एक बार ध्यान में रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन से रीति सिद्ध कवि हैं? तो इस तरीके का जो कवियों की पहचान करना है ये आपको ज़रूर आनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही सिंपल और बहुत साधारण से प्रश्न होते हैं और ऐसे प्रश्न आपको ज़रूर एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं, है ना। तो यहाँ पर जो रीति सिद्ध कवि थे वो थे आपके बिहारी। इसके अलावा यहाँ पर सेनापति आते हैं, रसनिधि, पजनेश, राम सहाय, नृपशंभु और निवास। ये सारे के सारे क्या हैं, रीति सिद्ध कवि हैं, लेकिन इनमें प्रसिद्ध बिहारी ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतेंदु हरिश्चंद्र को नर कवि की संज्ञा किसने दी है? तो ये जो संज्ञा इसको दी थी ये दी थी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो बिल्कुल सही जवाब इसका हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इसके अलावा इनको पंडित रघुनाथ ने भारतेंदु की उपाधि दी थी। इनका जो वास्तविक नाम था वो था हरिश्चंद्र, लेकिन भारतेंदु की उपाधि काशी के पंडित रघुनाथ ने इनको प्रदान की थी। और कौन सी पत्रिका रही जिसमें ये प्रस्ताव पारित हुआ था? सारसुधा निधि नामक पत्रिका में इनको ये नाम देने की सिफारिश की गई थी। जबकि बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन को माना जाता है कि ये भारतेंदु के सबसे बड़े समर्थक थे। ये चीज़ें भी आप यहाँ पर ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कल सुनना मुझे होना चाहिए था यहाँ पर, ये कॉमा जो है वो गलत जगह लग गया है, इन्वर्टेड कॉमा, इसको आप आगे कर लीजिएगा। कल सुनना मुझे किसकी रचना है? तो ये थी सुदामा पांडे धूमिल की रचना। और इसके तीन काव्य संग्रह है, देखिए, संसद से सड़क तक सबसे पहला था उन्नीस सौ बहत्तर में, दूसरा था कल सुनना मुझे उन्नीस सौ छिहत्तर, जबकि सुदामा पांडे का प्रजातंत्र है उन्नीस सौ चौरासी में। तो आपके लिए मैं यहाँ पर एक बार फिर से प्रश्न भेजता हूँ कि आपने बताना है कि जो सुदामा पांडे धूमिल थी उनकी पांच प्रसिद्ध कविताओं के नाम मुझे आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा हालावाद व मांसलवाद किस युग के समानांतर चलने वाली काव्यधाराएं हैं? तो ये हम सब लोग जानते हैं। देखिए जो हमारा छायावाद रहा इसी के समानांतर हमारी ये सभी काव्यधाराएं चलती हैं। राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा दिनकर इसके प्रतिनिधि कवि हैं। हालावाद के जो हैं ये आपका हरिवंश राय बच्चन है। मांसलवाद के प्रवर्तक जो हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल है। इनको आपने याद रख लेना है।
कैसे लिखूं शांति की कविता, अमन चैन को कैसे कड़ियों में बांधूं, यह पंक्ति किसकी है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये कविता है, नागार्जुन की कविता है, इसको भी आप याद रख लीजिए। नागार्जुन को जनवादी कवि के रूप में भी माना जाता है और इनकी कविता को नुक्कड़ कविता की संज्ञा किसने दी थी, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइए। जितने भी प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इन प्रश्नों को आप जो है जरूर अपनी बुक में ढूंढिएगा। अगर मिलते हैं आंसर तो ठीक है, नहीं मिलते हैं तब भी आप जो है कमेंट करके बता सकते हैं। किसका जन्म स्थान जो है चिरानी पट्टी सुल्तानपुर है? तो जो भी आपके प्रमुख रचनाकार हैं देखिए उनके बारे में बताया गया है यहाँ पर। वासुदेव सिंह, जिनका त्रिलोचन नाम से फेमस रहे वो, इनका जो जन्म स्थान माना जाता है आपका चिरानी पट्टी, जबकि नागार्जुन का जो जन्म स्थान है देखिए ये तरौनी दरभंगा, और इनकी एक पंक्ति भी आ, आती है देखना, मुझे याद आता है अपना तरौनी गांव, इस तरीके से एक पंक्ति रही। जबकि मैथिली शरणगुप्त जो है चिरगांव झांसी में इनका जन्म हुआ था और सुमित्रा नंदन पंत कसौनी अल्मोड़ा यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। तो जो जो प्रमुख नाम है देखिए इनके जन्म वर्ष से रिलेटेड कुछ कुछ चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं, तो इनको आप थोड़ा सा याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके लिए, नयन में जिसके जलद वह त्रिषित चातक हूँ, यह पंक्ति किसकी है? तो यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है गलती ये कर जाते हैं कि नयन में जिसके जलद से सीधा निराला देख लेते हैं कि निराला ने दुख भरी चीज़ें लिखी हैं, तो महादेवी वर्मा इसका सही आंसर हो जाएगा, जिनकी ये पंक्ति है कि नयन में जिसके जलद वह त्रिषित चातक हूँ। तो इस पंक्ति को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है और जितने भी राइटर्स और थे उनकी पंक्तियों को भी आप एक बार ज़रूर देखिए। पंक्तियाँ कहीं से भी आ सकती हैं, लेकिन आपको याद तो रखना पड़ेगा, जितनी ज़्यादा आप रख सकते हैं कोशिश कीजिएगा। इसमें से आपको असंगत बताना था कि इनमें से असंगत कौन है, तो ये सभी के सभी क्या थी, असंगत थी, ऊपर नीचे इनको कर दिया गया था। यहाँ पर इनको सही से रखा गया है। देखिए हाइकू जो है वो अज्ञेय ने किया, सोनेट में रचना त्रिलोचन ने रची और सवैया गया प्रसाद शुक्ल स्नेही ने, और कवित जो है वो हरिऔध ने लिखे हैं। तो ये चीज़ें भी आपने याद रख लेनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए हाइकू तीन पंक्तियों की होगी, सोनेट चौदह पंक्तियों की होती है, ठीक है। इस तरीके से आप इनको याद रखिए, बाकी सवैया कवित तो आप जानते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, समकालीन कविता का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए शलभ श्रीराम जो रहे हैं इनको माना जाता है कि ये क्या रहे, समकालीन कविता के जो प्रवर्तक रहे हैं। इन्होंने 1965 में युयुत्सा पत्रिका से जो आंदोलन चलाया उसे युयुत्सावादी आंदोलन कहा जाता है और समकालीन कविता का प्रवर्तन जो है यहीं से ही माना जाता है। तो शलभ श्री राम जो हो गए समकालीन कविता, यहाँ पर श्रीचरण हो गया, इसको ठीक कीजिएगा। नवल किशोर ने नवप्रगतिशील काव्य आंदोलन चलाया, श्री राम ने अस्वीकृत कविता और परमानंद श्रीवास्तव ने वाम कविता, इसको आपने ठीक करना है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मैथिली शरणगुप्त की किस रचना का प्रकाशन वर्ष सही नहीं है? तो आपको यहाँ पर सिंपली याद रख लेना है। देखिए जो मैथिली शरणगुप्त हैं उनकी रचना है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जय भारत जो है वो बिल्कुल गलत था यहाँ पर इसका प्रकाशन वर्ष, इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1912।
यह इनका एक महाकाव्य है और इसे प्राचीन भारत की हिंदू संस्कृति का स्वच्छ दर्पण भी कहा जाता है। तो इसके दूसरे महाकाव्य का नाम क्या है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। दो ही इसके महाकाव्य हैं, बाकी इसके खंड काव्य हैं, तो आप वो कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मेरा समर्पित एकांत किसका कविता संग्रह है? ये हमारा आज का आखिरी प्रश्न है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए ये होगा नरेश मेहता। नरेश मेहता की ये कविता जो है, ये काव्य संग्रह जो रहा देखिए उन्नीस में निकला एंड इसमें समय देवता जैसी प्रसिद्ध रचना इनकी संकलित है और इसे इसने क्या कहा था, नई कविता की पहली लंबी कविता कहा है जो समय देवता रही। तो ये थे आज के थर्टी क्वेश्चंस। आई होप आपने इन प्रश्नों को खूब इंजॉय किया होगा और आपके बहुत सारे प्रश्न जो है इनसे और भी बने होंगे। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।